Hello friends, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। दोस्तों, आज मैं आपके साथ high court ldc के अंदर क्या आपकी job profile रहेगी, क्या आपका प्रमोशन रहेगा और कितनी आपको छुट्टियां मिलेगी, इन तीनों टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाला हूं। सैलरी के लिए मैंने आपको अलग से वीडियो बना के दिया है दोस्तों, अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप सैलरी वहां से देख सकते हैं और आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, उसके आधार पे मैं आपको आंसर दे दूंगा। तो आज हम बात करेंगे कि job profile क्या रहती है। अगर हम high court ldc की जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं तो हमें ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि हमारी क्या प्रोफाइल रहेगी। आगे जब हम ldc पे पद पे सेलेक्ट हो जाते हैं तो हमें किस तरीके का काम करना पड़ेगा, क्या काम का वर्कलोड ज़्यादा रहेगा या काम का वर्कलोड कम रहेगा या किस तरीके का काम हमारे पास रहेगा। तो आइए देखते हैं। तो दोस्तों, ये ldc की पोस्ट है, पहले ये बात क्लियर कर लो, क्लर्क की पोस्ट है, ldc की पोस्ट है, तो आपको ldc वाला काम ही दिया जाएगा, ठीक है। दूसरी ये चीज समझने की कोशिश करो, आपकी पोस्टिंग न्यायालयों के अंदर होगी, यानी कि हाई कोर्ट के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी, तो हाई कोर्ट से रिलेटेड कार्य होगा, जैसे कि फाइल को मैनेज करना, ठीक है, अरेस्ट वारंट टाइप करना, बेल टाइप करना, तो टाइपिंग का काम के साथ में फाइल को मैनेज करने का काम रहेगा। वर्कलोड अगर ज़्यादा की मैं बात करूं तो अगर आपका पोस्टिंग जिला मुख्यालय के अंदर है तो यस, आपके पास थोड़ा वर्कलोड ज़्यादा होगा, लेकिन जिला तहसील के अंदर अगर आपकी पोस्टिंग है तो आपका वर्कलोड जो है थोड़ा कम रहेगा। लेकिन दोस्तों, एक अच्छे स्टेटस वाली जॉब है, इसके अंदर जब मैं प्रमोशन की बात करूंगा तब आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी पोस्ट के अंदर आप पहुंच सकते हैं। तो इसलिए मेरे हिसाब से बहुत ही राइट जॉब है। इसके अंदर अलग-अलग सेक्शन भी बने हुए हैं, उन सेक्शन के अंदर भी आपको जॉब मिल सकती है, जैसे वित्तीय विभाग हो गया, नकल डिपार्टमेंट हो गया, इनके अगर आपको जॉब मिलेगी तो इससे रिलेटेड कार्य करने पड़ेंगे। तो job profile अब आपको एकदम क्लियर हो गई होगी। ldc की पोस्ट है, ठीक है, आपको आराम से कंप्यूटर पर बैठ के ही सारा डेटा मैनेज करना है, आपको फाइलिंग भी करनी है, आपको फाइल मैनेज करना है, फाइल कौन से रैक में रखी गई है उसका पूरा मैनेजमेंट होना चाहिए आपके पास।
टाइपिंग से रिलेटेड कार्य भी आपको करना पड़ेगा। हम देख रहे हैं प्रमोशन के बारे में कि आपका प्रमोशन किस तरीके से होगा, क्या-क्या इसके अंदर पोस्टिंग रहेगी, किस तरीके से आपका प्रमोशन होगा। तो पहले जब आप जॉब को ज्वाइन करेंगे तब आपकी पोस्टिंग होगी जे जे ए, यानी कि junior judicial assistant. Junior judicial assistant की पोस्ट पे आपको पोस्टिंग मिलेगी। इसके बाद जब आपका प्रमोशन होगा तो आप जुडिशियल असिस्टेंट की पोस्ट पे चले जाएंगे। किस पे? जुडिशियल असिस्टेंट की पोस्ट पे आपका प्रमोशन होगा। उसके बाद आप सीनियर जुडिशियल असिस्टेंट की पोस्ट पे जाएंगे, ठीक है, सीनियर जुडिशियल असिस्टेंट की पोस्ट पे। उसके बाद आप जाएंगे एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसर जुडिशियल की पोस्ट पे। एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसर जुडिशियल की पोस्ट पे आपका प्रमोशन होगा। उसके बाद असिस्टेंट रजिस्ट्रार, उसके बाद आप चले जाएंगे असिस्टेंट रजिस्ट्रार की पोस्ट पे आपका प्रमोशन हो जाएगा, ठीक है। फिर हम बात करें तो डिप्टी रजिस्ट्रार की पोस्ट पे आपका प्रमोशन होगा। तो ये हमने बात करी है दोस्तों आपके प्रमोशन से रिलेटेड। डिप्टी रजिस्ट्रार की पोस्ट अपने आप में आपको एक बहुत ही अच्छा पोस्ट है, आपको प्राउड फील कराएगी। तो high court ldc की पोस्ट को आप कम मत समझो, इसमें बहुत ही अच्छा प्रमोशन है, थोड़ा स्लो है लेकिन प्रमोशन बहुत ही अच्छा है। आप अगर टिक कर अच्छे से काम करेंगे तो आपका प्रमोशन बहुत ही जल्दी जल्दी होता रहेगा। और वैसे भी एक गवर्नमेंट जॉब है तो इसके लिए कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है मार्केट में और बहुत ही रिलैक्सफुल जॉब है। अब हम बात करते हैं कि आपको छुट्टियां कितनी मिलेगी, कितने लीव मिलते हैं इसके अंदर। तो पहले दो साल जो प्रोबेशन पीरियड है आपका, उसके अंदर आपको पंद्रह सीएल मिल सकती है। एक साल के अंदर आपको पंद्रह सीएल मिलेगी, क्लियर है। और उसके साथ में जो गवर्नमेंट हॉलीडे है वो तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। फिर अगर हम मैं बात करूं आपके साथ, जब आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको क्या मिलेगा। तो जब आपका प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट हो जाएगा तो आपको पंद्रह सीएल, तीस पीएल मिलेगा और दो आरएच मिलेगा। पंद्रह तो मिलेंगे सीएल, तीस मिलेंगे आपको पीएल, पेड लीव जिसको बोलते हैं, दो मिलेंगे आपको आरएच, ठीक है। उसके बाद सेकंड और फोर्थ सैटरडे, सेकंड और फोर्थ सैटरडे को आपका रहेगा ऑफ। और टाइमिंग क्या रहेगा आपकी जॉब की, दस से पाँच की टाइमिंग रहेगी। तो आपका जो है पूरा दिन रिलैक्स कर सकते हो। दस से पाँच आपको ऑफिस जाना है, उसके बाद आपको पूरा टाइम मिलेगा रिलैक्स करने के लिए।
तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैंने आपके साथ में पहले ये बात की कि आपकी job profile कैसे रहेगी, फिर मैंने आपसे बात की कि आपका प्रमोशन किस तरीके से हो सकता है, फिर मैंने आपसे बात की है कि आपका जो है ये हॉलीडे, आपकी छुट्टियों के बारे में हमने डिस्कस किया। तो आज की वीडियो में हमने इन सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस किया है दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे मैं इस तरह के वीडियो और आपको बना के दे पाऊँ। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है। फिर भी अगर आपको कहीं पे भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Thank you friend, have a nice day, bye bye.